काला हिरन, जिसे काफी ज्यादा पवित्र पशु माना जाता है, अब उसे श्रद्धांजलि देने के लिए एक किस्म से जोधपुर वासियों ने एक बड़ा कदम उठाया है, एक बड़ी अनाउंसमेंट की है। चलिए आइए बात करते हैं दोस्तों, स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो काला हिरण मामला तो आप सभी को याद ही होगा दोस्तों, salman khan को इसमें पांच साल की सजा सुनाई गई थी एंड साथ ही साथ पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना भी उन्हें देना पड़ा। हालांकि जमानत पर वो बाहर हैं दोस्तों और उन पर जो है काला हिरन को मारने का ये इल्जाम लगा था और बाद में इसकी पुष्टि भी हुई थी। तो उस काले हिरन को जहां पर दबाया गया था कांकणी में, वहां पर अब उसका एक स्टैचू बनने वाला है। एक किस्म से समाधि, जैसे कि संत महात्माओं की समाधि होती है उस तरीके से सब किया जाएगा, उसका स्टैचू बनाया जाएगा और उस सात बीघा एरिया में दोस्तों रेस्क्यू सेंटर बनाया जाएगा जानवरों के लिए, खासकर काले हिरणों के लिए। जी हाँ, जैसी किसी भी प्रकार से वो जख्मी है या कुछ बीमारी उन्हें है तो उन्हें बचाने के लिए वहां पर एक रेस्क्यू सेंटर बनाया जाएगा और जोधपुर वासियों का ये बड़ा कदम है, ये बड़ा फैसला है। आपको क्या कुछ है इस पर कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।